सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और प्रेस कीजिए इस बेल आइकन को सबसे पहले वीडियो अपडेट पाने के लिए। देखिए दोस्तों, RRB Group-D की जो आपकी एग्जाम है 2018 को जिसका आयोजन करवाया जा रहा है, उसकी 19 सितंबर 2018 को पहली शिफ्ट में जो पेपर आया था उसकी कंप्लीट Answer Key के बारे में अपन बात करते हैं। तो देखिए question asked in RRB Group-D exam 2018, 19 अगस्त को पहली शिफ्ट में जो क्वेश्चन आंसर पूछे गए हैं उसकी अगर अपन बात करें तो देखिए एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में आया था कि एक प्रश्न बुलेटिन ऐप से संबंधित था, जो आपका बुलेटिन ऐप है उससे रिलेटेड एक क्वेश्चन आपको पूछा गया था। देखिए एक क्वेश्चन आपका आया था जलियांवाला बाग जो नरसंहार हुआ था वो कौन से वर्ष हुआ था यह आपको पूछा गया था। तो 13 अप्रैल 1919 को जलियांवाला बाग हत्याकांड है वो हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको इसमें पूछा गया था कि भारत का पहला जो ब्रिटिश वायसराय है वो कौन है। तो भारत का जो पहला ब्रिटिश वायसराय है वो कौन है, इस तरीके से आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया था। बाद देखिए Manipur CM belongs to which party, यानी जो मणिपुर की जो सीएम है वो कौन सी पार्टी से संबंधित है ये पूछा गया था, तो वो बीजेपी से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया था who gives the word atom, यानी कि एटम शब्द है वो कौन दिया, कौन देता है, यानी एटम शब्द किसने दिया था, ये आपको क्वेश्चन पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया था who is the CEO of ICICI bank, यानी आईसीआईसीआई बैंक है उसकी सीईओ कौन है, ये क्वेश्चन आपको पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको इसमें दिया गया है the South Asian game began in which year, यानी कि जो दक्षिणी एशियाई खेल है वो किस साल शुरू हुए थे, ये क्वेश्चन आपको RRB Group-D में 19 सितंबर को पहली शिफ्ट में पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको इसमें आया है कि one question was related to Dada Saheb Phalke award, यानी जो दादा साहेब फाल्के पुरस्कार है उससे रिलेटेड भी एक क्वेश्चन आपको पूछा गया था। देखिए क्वेश्चन क्या है वो एक्चुअल में मिला नहीं है, लेकिन स्टूडेंट्स ने जैसे क्वेश्चन भेजे हैं उसके हिसाब से दादा साहब जो फाल्के पुरस्कार है उससे रिलेटेड एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा गया है। बाद देखिए multi sectoral technical and economics corporation यानी कि जो आपकी बिम्स्टेक है उसका शिखर सम्मेलन किस देश ने 2018 में बंगाल पहल की मेजबानी की है, तो ये क्वेश्चन आपको पूछा गया था। तो किसने की है, नेपाल ने मेजबानी की है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपको इस एग्जाम में पूछा गया था निम्नलिखित में से कौन सा पर्वत भारत में सबसे छोटा पर्वत कहलाता है, तो सबसे छोटा पर्वत है वो भारत में निम्नलिखित में से कौन सा पर्वत है वो कहलाता है। इस तरीके से एक क्वेश्चन आपको एग्जाम में पूछा गया था। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया था 23 मई उन्नीस सौ चौरासी को गुरुवार था, तो निम्नलिखित में से कौन सा दिन 23 मई उन्नीस सौ तिरासी को था, यानी कि 23 मई उन्नीस सौ चौरासी को अगर गुरुवार था तो निम्नलिखित में से 23 मई उन्नीस सौ तिरासी को कौन सा वार था। इस तरीके से आपको रीजनिंग से रिलेटेड क्वेश्चन आंसर इसमें पूछा गया था। एक आपको ओड एंड आउट वाला क्वेश्चन दिया गया था जिसमें आपको दिया गया था डब्ल्यू बाईस, वाई पच्चीस, एस अठारह और यू बीस। इस तरीके से जो ओड एंड आउट वाला क्वेश्चन है वो आपको दिया गया था। बाद में देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपको इसमें पूछा गया था कलाई देखो फिंगर, और इस तरीके से आपको रिलेट करके बताना था आगे इसमें कौन सा आएगा। एक क्वेश्चन आपको पूछा गया था विश्व बैंक मुख्यालय है उसका जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पर है, तो विश्व बैंक जो मुख्यालय है वो आपका कहाँ पर है, वाशिंगटन डीसी में है।
एक क्वेश्चन आपको आया था, आयकर योजना कब शुरू होती है? तो जो इनकम टैक्स ये योजना है वो कब शुरू होती है, ये आपसे पूछा गया था। बाद में देखिए कौन सा उत्पाद ज़्यादातर उपभोग और भारत में निर्यात किया जाता है, यानी कि कौन सा उत्पाद ज़्यादातर उपभोग और भारत में निर्यात किया जाता है, इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन आपको पूछा गया था। एक क्वेश्चन आपको इसमें किताब से संबंधित आया था, जो सीता अयोध्या मिथिला है, सीता अयोध्या मिथिला किताब अमित त्रिपाठी ने लिखी थी। तो ये जो पुस्तक है सीता योद्धा मिथिला जो किताब है वो किसने लिखी थी? अमीश त्रिपाठी ने ये किताब लिखी थी। देखिए एक क्वेश्चन आपको पूछा गया था, पहला संस्करण जो आईपॉड है वो कब हुआ है? तेईस अक्टूबर 2001 को जो पहला संस्करण है आईपॉड का वो हुआ था। देखिए इसी तरीके से हम आगे भी जो आंसर किए वो आपको कंटिन्यू प्रोवाइड करवाना जारी रखेंगे। इसलिए अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो सके।